परखंड के विभिन पंचायतों में मनरेगा योजना के काडियों में लूट मची है बताया जाता है कि मनरेगा योजना के सारे नियमों को ताक पर रखकर बिचोलियों वेंपदाधिकारियों की मिली भगस से मनरेगा में लूट का खेल चल रहा है मजदूरे के नाम पर जम कर हेरा फेरी की जा रही है निस्पक्ष जांच होने पर घुटाले का परदाफास हो सकता है चर्चा है कि परखंड में मनरेगा योजना के सभी मामदंड को के विप्रित कार्ज कराया जा रहा है गाये बगाये परखंड के पदादिकारी और चक निरिक्षन के लिए योजना स्थल पर पहुंसते हैं कारियों में कई अनियमित्ता की साथ साथ कमी पाई जाती है लेकिन इस पर कोई भी सुधार नहीं हो पाता है इससे साब पता चलता है कि पदादिकारी और विचोलियों की मिली भगत से इस तरह का कार्ज चल रहा है ताजा मामला सुखारी पंचायत के सोभापूर गोंका है ग्रामुइन परभू पंडीत बिनोत पंडीत बिजय पंडीत समसेर असोगो स्वामी साजहां सकील नसीम नजाम बाबुलाल दास नजुरूल समेत अन ने परखंड विकास पदादिकारी सुरेंद उम्राओ को हस्ताक्षर युक्त संयुक्त आवेदन दे कर मन्रेगा योजना में गड़वडी की सिकायत किये मन्रेगा मजदूरों की मजदूरी नहीं देने समय फरजी तरीके से पैसे की निकासी करने का अरोप लगाते वे ये भी कहा गया है कि जिस भक्ती के नाम पर पैसा की निकासी की गई है उसमें कुछ लोग आडानी कमपनी में कार्ज कर रहे हैं तो कुछ लोग घर पर दुकान चलाते हैं वहीं कुछ लोग काम करने के लिए घर से बाहर तक भी नहीं निकलते हैं लेकिन इन लोगों के नाम से मन्रेगा का पैसा खाते में हस्तांतरी कर दिया जाता है और बिचालियो दोरह उसकी अवैर धंग से निकासी भी कर ली जाती है जिसे लेकर गरामिनों ने जांज कर कानूनी करवाई करने की मांग किया है इधर गरामिनों के सिकायत के बाद जांज करने परखंड विकास पदाधिकारी सुरेंद उम्रो एवं बीपियो साहब राम हस्दा पहुंसते थे जांज के बाद वापस लोटने के दरौन गरामिनों के पास सिकायत करता समेथ गरामिनों ने वीडियो के समक जम कर बवाल काटा बीडियो ने ग्रामिनों से कहा जिसके बारे में स्थिकायत किये हैं उसके बारे में बताईए अन्य समस्या को नहीं वही एक महिला ने परखंड विकास पदादिकारी को कहा कि गौम ये जिसका अलिशान पक्के का माकान है उसे परधान मंत्री आवास का लाब दिया जा रहा है और जिसके पास रहने का जोपड़ी है उसे आवास का लाब लेने के लिए दर दर भटकना पड़ रहा है बाबजू योजना का लाब नहीं मिल रहा है बीपियो का कहना है कि गरामिनों की सिकायत के बाद परखंड विएस पदाधिकारी वह बीपियों के द्वारा जांच किया गया है जांच रिपोर्ट अभी तक तयार नहीं हुआ है जांच रिपोर्ट तयार हुने के बाद ही असपस्ट कहा जा सकता है और गड़बली करने में जो भी दोसी है सभी के बिरोत बिवागिय कारवाई की जाएगी यह सुशपार में तो और सकरिए़ च्हासी